नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ दिहार मैं हूँ करिस्मा सिंग अगर आप पूलिस में जाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत ही खास है उत्तर परदेश पूलिस भरती प्रौनती बोर्ड ने 9534 पदों के लिए वैकेंसी निकाली है उत्तर परदेश में दरोगा के लिए 9534 पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है आईए हम आपको इस खबर के बारे में डिटेल में बताते हैं उत्तर परदेश पूलिस भरती प्रौनती बोर्ड ने उपी पूलिस में सब इक्सपेक्टर एसाई की 9534 वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है है कुल पदों में 3613 पद आना रक्षित है 902 पद EWS 2437 पद OBC 1895 एससी 180 स्टी वर के लिए रक्षित है इन पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया 1 अप्रिल 2021 से सुरू होकर 30 अप्रिल 2021 तक आवेदन किया जा सकेगा SI के 9534 रिक्ष पदों में नागरिक पुलिस में 9037 प्लांटू कमांडर PSC में 484 और अगनिसामक दूतिय अधिकारी में 37 पद है नागरिक पुलिस एम प्लांटू कमांडर PSC में SI पद के लिए किसी भी बीसे में ग्रेजुएशन अगनिसामक दूतिय अधिकारी के लिए पहले एक जुलाई 2000 के बाद ना हुआन हो उत्तर परदेश के SC, ST, OVC वर्ग की आयू सीमाप में पाच-पाच बर्स की छुट दी जाएगी वेतन मानतीना 9300-34800 M grade बे 42sound रुपए हैं वही उच्छाई की बात करें तो समानने OVC, ST वर्ग के लिए 168, C, showered fore zu 6acon, सीना समाने बर्ग OPC-SC वर्ग के लिए बीना फुलाए 79 संटीमिटर और फुला कर 84 संटीमिटर ST वर्ग के लिए बीना फुलाए 77 संटीमिटर और फुला कर 82 संटीमिटर ध्यान रहे कि कम से कम 5 संटीमिटर सीने का फुलाव अनिवारे है महिलाओं के लिए उचाई की बात करें के तो समाने OBCM ST वर्ग के लिए कम से कम 152 cm, ST वर्ग के लिए 147 cm वजन की बात करें तो सभी महिलाए अभियार्थियों के लिए कम से कम 40 kg वजन होना चाहिए लिखित परिक्षा 400 अंकों की होगी जिसमें objective टाइप प्रस्ण पूछे जाएंगे दो घंटे की इस online लिखित परिक्षा में चार अलग-अलग विसों का एक-एक प्रस्ण होगा समाने हिंदी 100 अंक, मुल्विदी सविधान, समाने ग्यान से 100 अंक का प्रस्ण पूछा जाएगा संग्यात्म के मानसिक योगित्ता परिक्षा 100 अंक, मानसिक अभिरुची परिक्षा तरकिक परिक्षा सो अंग लिखित परिक्षा में पास अभियर्थी को सारीरिक तक्षिता परिक्षा के लिए बुलाया जाएगा सारीरिक तक्षिता परिक्षा में केवल क्वालिफाइन होगी सारीरिक दक्षता परिक्षा में पूरुसों के लिए 4.8 km की दोड 28 मिनट में पूरी करनी होगी महिलाओ को 2.4 km की दोड 16 मिनट में पूरी करनी होगी ऐसे अभियर्थी जो सारीरिक दक्षता परिक्षा में क्वालिफाई कर लेंगे उन्हें लिखित परिक्षा में प्राप्त अंग के आधार पर मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा लिखित परिक्षा में प्राप्त अंग के आधार पर फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई यूपी पूलिस ने सब एक्सपेक्टर के पद के लिए 9534 पदों के लिए वाकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें लाइफ बिहार धन्यवाद अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्द ही सबस्क्राइब कर ले और फेस्बुक पर लाइक करना न भुले लाइफ बिहार यूट्यूब पर सबस्क्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें